फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम अपने EMRS library की तैयारी करेंगे। और EMRS library में क्या है, आज का टॉपिक क्या है हमारा, Collection Development and Management Process प्रियोडिस। ठीक है, तो ये है आज का टॉपिक। तो सबसे पहले आता है कलेक्शन, यानी कि Collection Developement. तो Collection Development होता क्या है, देखिए जब आपको एक चीज़ बता दूँ कि जब आपकी पूरी library में क्या करते हैं, जब पूरी library में जो एक प्रोसेस चलता है Collection Development का, यानी कि Collection Development का जो प्रोसेस चलता है उसमें क्या आता है, जो आपके सारे के सारे कम्युनिटी एनालिसिस होते हैं, सिलेक्शन पाथ पॉलिसी होती है, सिलेक्शन होता है, रिक्रूटमेंट होता है, ये सारे के सारे एक तरह से मूल्यांकन जो प्रक्रिया वो आज जो क्या है, यानी कि जो आपका मटेरियल यानी कलेक्शन प्रोसेस में, सॉरी कलेक्शन डेवलपमेंट में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। यानी कलेक्शन डेवलप एक तरह का प्रोसेस है जिसमें सिस्टमेटिक तौर पर जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी क्या है, जितनी भी चीज़ें हैं और जितने भी लोग आए हैं, यानी कि मीट हुए हैं, यानी कि library to meet the information need to library क्या है, टाइमली, यानी कि टाइमली इकोनॉमिकली उसे क्या करना है, उसे मजबूत करने के लिए और उसे क्या है एक तरह से चीज़ों को संभालने के लिए और चीज़ों को बढ़ाने के लिए, यानी कि सीधे सीधे वही है कि हर हर टॉपिक में एक चीज़ आप ऐड कर सकते हो, वो क्या है, library को विकास करने के लिए और library को ग्रोथ करने के लिए चीज़ें यूज़ होती हैं। अब क्या है, यानी कि जब कलेक्शन, आप ये बताओ, आपके आ, आ, किसी आ, आपने देखा होगा, हाँ, आप क्या है खाना मंगाते हो, ठीक है, खाना मंगाते हो या फिर कुछ भी सामान मंगाते हो, तो आपका पास एक आता है फीडबैक फॉर्म। यानी फीडबैक फॉर्म क्या है, वो क्या कर रहा है, कलेक्शन कर रहा है। किस चीज़ का कलेक्शन कर रहा है जी, इन्फॉर्मेशन का कलेक्शन कर रहा है। आप इन्फॉर्मेशन का कलेक्शन करने के बाद आपको समझ में आया, यानी कि इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके क्या नाम उस चीज़ों को सुधारा गया, सुधारने के बाद क्या डेवलप करा गया। तो यानी कि Collection Development जो होता है library में, Collection Development वो आपके दो तरह से होता है। एक होता है यानी Collection Development एक तरह से क्या है, हाईली क्वालिटी इंफॉर्मेशन रिसोर्स होते हैं जिसमें print and non print material आते हैं। प्रोवाइड टू, यानी कि एक तरह से क्या करते हैं वो इंस्टीट्यूशन के या फिर जो जो हमारा स्ट्रक्चर है, library स्ट्रक्चर है, उसकी रिक्वायरमेंट होती है। और रिक्वायरमेंट किस लिए होती है, क्या है, यानी Collection Development जो होते हैं वो कहीं ना कहीं एक तरह से डेवलपमेंट प्रोसेस होता है, यानी कि पूर्ण पूर्णतः से library को डेवलप करने का काम करते हैं। यानी कलेक्शन प्रोसेस एक ये नहीं कि आपने सिर्फ ये चीज़ किताब को कलेक्ट कर लिया या उस तरह का, नहीं, कलेक्शन प्रोसेस में आपके क्या आ जाएंगी, सारी की सारी आ जाएंगी। देखो दो ती-, तीन तरह की चीज़ें होती है कलेक्शन प्रोसेस में। एक तो आपका कलेक्शन प्रोसेस में, कलेक्शन प्रोसेस में जब, सॉरी, कलेक्शन डेवलपमेंट में जब आप लेके चलोगे तो library में कलेक्शन क्या करोगे, सबसे पहले हम क्या करते हैं, कलेक्शन क्या है छोटी चीज़ से लेके चलते हैं। अगर हमें क्या है library को डेवलप करना है, यानी कि क्या है डेवलप करना है, तो कलेक्शन प्रोसेस, कलेक्शन डेवलपमेंट में हम क्या लेके चलेंगे, अपने जितने भी यूज़र हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, उनसे क्या करेंगे, अपने सुझाव यानी कि सूचनाओं को कलेक्ट करेंगे और सूचनाओं को कलेक्ट करके क्या करेंगे, वहाँ यहाँ पर लेके आएंगे और उसे क्या करेंगे, डेवलपमेंट करेंगे। वो भी प्रोसेस इसी के अंदर आएगा। अब फिर आता है आपका, अ, जो है print and non printed material को क्या करेंगे, हम अपने library में ऐड करेंगे और library में ऐड करके जो कलेक्शन एक्टिविटीज़ हैं, जितनी भी क्या है कलेक्शन एक्टिविटीज़ हैं, जिसमें सिलेक्शन हो गया, आपका यूज़र स्टडी हो गया, स्टॉक वेरिफिकेशन हो गया, वीडिंग हो गया, ये क्या है, ये भी आपके क्या, क्या है कलेक्शन एक्टिविटीज़ में आता है। और ये क्यों है, क्योंकि देखो भाई आप क्या करोगे, सीधे सीधे बात ये बताओ कि आप क्या कर रहे हो, सामान खरीद के कलेक्ट करके चीज़ों को ला रहे हो, तो पुराना सामान भी तो बाहर निकालोगे, विड्रॉल करोगे, यानी कि वीडिंग भी हो गए, आप उसको चेक भी करोगे, ये भी सब चीज़ें आ जाएंगी। तो ये यानी कि कलेक्शन डेवलपमेंट एक तरह के, आ, क्या है, library की रिक्वायरमेंट है, जिसकी बदौलत हमें क्या करते हैं, हमें समस्याओं का पता चलता है, जिसकी बदौलत हमें क्या है नए यानी कि जो हम जस्टिफिकेशन कर पाते हैं वो पता चलता है। कलेक्शन यानी कि ओवरऑल library के डेवलपमेंट में सहयोग करता है और जितनी भी सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, जितनी भी सूचनाओं का हम क्या करते हैं library में एकत्र करते हैं, जितनी भी सूचनाओं को library में प्राप्त करते हैं, वो सारी के सारी आपकी कलेक्शन प्रोसेस के अंदर आ जाएंगी। यानी कि जो कलेक्शन डेवलपमेंट है वो कहीं ना कहीं आपके पूरी library यानी पूर्ण library का विकास करने में, पूर्ण library को विकसित करने में कारगर माना जाएगा। ठीक है, यानी कि कलेक्शन डेवलपमेंट समझ गए। कलेक्शन डेवलपमेंट एक तरह का क्या है, कलेक्शन डेवलपमेंट एक तरह की पॉलिसी है जिसके बदौलत क्या होता है कि उसके अंदर की जितनी भी चीज़ें हैं यानी कि जो कलेक्ट करी गई हैं हमारी, यानी कि जो उसके प्रोसेस हैं, रिक्वायरमेंट है, एडवांटेज है और जो गाइडलाइंस है और जितनी भी क्या नाम चीज़ें हैं, फिर उसके बाद यानी कि तीन चीज़ आएंगी कलेक्शन डेवलपमेंट, एक कलेक्शन डेवलपमेंट, एक कलेक्शन डेवलपमेंट पॉलिसी, यानी कि एक तो कलेक्शन डेवलपमेंट होता है, कलेक्शन डेवलपमेंट में सारा चीज़ें कहाँ से इकट्ठी करनी है, फिर पॉलिसी क्या है, यानी कि उसकी पॉलिसी के अंदर आ जाएंगे गाइडेंस, यानी सॉरी गाइडिंग प्रिंसिपल एंड क्या है जो advantage of collection development policy है वो सारे आ जाएंगी। फिर आ जाएगा यानी कि जो हमें हटाना है, भाई आप क्या करोगे, पहले डेवलपमेंट की बात करोगे, फिर उसके अंदर क्या करोगे भाई इतना पैसा है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक रूल्स बनाओगे यानी पॉलिसी बनाओगे वो आ जाएंगी। और फिर क्या है कि हमें कौन कौन सा सामान बाहर करना है वो आ जाएंगे। तो यानी कि कलेक्शन प्रोसेस में आपका ये सब आ जाएगा। फिर आपका आता है, यानी कि यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई होगी। अब आते हैं अगली कहानी पे चलते हैं। अगली कहानी क्या है, अगली कहानी भी सुनिए। अगली क्या कहानी क्या थी आपकी, अगली कहानी थी आपकी मैनेजमेंट पॉलिसी प्रोसीड्रिंग्स। चलिए अब इसके बारे में समझते हैं। यानी कि ये देखो पॉलिसी मैनेजमेंट या आती है, यानी कि मैनेजमेंट पॉलिसी प्रोसेस में ये सारे के सारे आपकी चीज़ें आती है जितनी भी, यानी कि एक संस्थान, देखो आपको पता है क्या है library क्या है, एक व्यापारिक संस्था है, यानी कि एक बिजनेस है। तो बिजनेस क्या है, यानी कि इसमें आपको सारी ज़्यादातर चीज़ें बिजनेस के मॉडल की मिलेंगी। बिजनेस मॉडल में क्या कहते हैं, एक चीज़ बात आती है कि जब हम क्या करते हैं, या जब प्रबंधन की बात आती है यानी मैनेजमेंट की बात आती है, मैनेजमेंट नीति में प्रक्रिया क्या होती है, यानी कि आ, आपकी मैनेजमेंट जो नीतियाँ हैं उसमें क्या है, उसकी प्रक्रिया में आप ये ध्यान रखते हो कि हमें क्या करना है, जो इंस्टीट्यूशन है, जो हमारा सॉरी इंस्टीट्यूशन बोलो, जो हमारा क्या है ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन को हमें किस तरह से क्या करना है, उसको ग्रोथ बढ़ानी है। सीधे सीधे ये डायग्राम है और इसे यहाँ से लेकर यहाँ तक लेके जाना है, ये तो बात होती है। अब मैनेजमेंट पॉलिसी में क्या होता है, मैनेजमेंट पॉलिसी हर चीज़ का, जैसे आपने देखा होगा कि मैं यानी कि आप क्या करते हो, शेफ भी वो रखते हो जो क्या है आ, अच्छा हो, बेटर हो। अ, अगर खाने का बिजनेस शुरू कर रहे हो, एम्प्लॉय है उसको मस्त जो चीज़ें हैं वो, यानी कि क्रिएशन होनी चाहिए, इम्प्लीकेशन होनी चाहिए, मेंटेनेंस पॉलिसी होनी चाहिए, और कहीं ना कहीं जो क्या है मैनेजमेंट पॉलिसी, यानी कि मैनेजमेंट पॉलिसी इस तरह की होनी चाहिए जिसमें क्या हो सके कि ऑर्गेनाइजेशन को, यानी कि जितनी भी यानी प्रबंधन नीति ऐसी होनी चाहिए जो क्या करे संस्थान के विकास करने में, संस्थान को चलाने में, संस्थान को सुव्यवस्थित रूप से एक तरह से क्या है दर्शाने का काम कर सके। कहीं ना कहीं जब आप क्या करोगे संस्थान को जब चलाने के लिए कोई ना कोई पॉलिसी बनाओगे, यानी कि मैनेजमेंट पॉलिसी में जब library की बात आती है, मैनेजमेंट पॉलिसी प्रबंध प्रोसीडर, उसमें सारे के सारी आपकी वो पॉलिसीज आएंगी जिसके बदल आप क्या कर रहे हो, संस्थान को एक क्रिएटिव बना रहे हो, संस्थान को चीज़ों को इम्प्लीकेशन कर रहे हो, संस्थान में चीज़ों को सुव्यवस्थित रूप से चला रहे हो। और किसकी कर किसके लिए रहे हो, End of the point, end of the point ये है कि आपको क्या करना है, संस्थान को की ग्रोथ के लिए, यानी कि संस्थान की ग्रोथ के लिए हमें क्या करना है, संसाधन को, सॉरी संसाधन को मतलब मैनेजमेंट को का विकास करना है। और इसमें मैनेजमेंट में क्या आता है, यानी कि एडमिन, ये सारे के सारे आपके जो सुव्यवस्थित, और इसमें क्या होता है, एक सुव्यवस्थित रूप से क्या है कार्य चलना चाहिए, तभी क्या है ये क्या है गुड मैनेजमेंट और गुड मैनेजमेंट पॉलिसी आ जाती है, यानी कि गुड मैनेजमेंट मैनेजमेंट पॉलिसी के तौर पर आती है। यानी कि अगर आपका जो मैनेजमेंट है सुव्यवस्थित रूप से नहीं चलता, और मैनेजमेंट में आपको पता है कि क्या क्या आती है, स्टाफिंग आ जाता है, आपका प्लानिंग आता है, और, और आ, आपके डायरेक्शन आ जाती है, आपकी जो नियंत्रण की पॉलिसी, ये सारे के सारे क्या है कहीं ना कहीं इससे इफ़ेक्ट होती है, और इफ़ेक्ट होकर क्या करती है, एक संस्थान को चलाने का काम करती है। यानी कि ये पॉलिसी वह पॉलिसी होती है जो किसी भी संस्थान को क्या करती है, ऊंचाइयों तक ले जाने का काम करती है। और इस पॉलिसी में क्या है, हर वह व्यक्ति हर वह व्यक्ति जो क्या है संस्थान के लिए कार्य कर रहा है, वह सब व्यक्ति क्या है संस्थान को एक ऊंचे पदक पर पहुंचाने का कार्य के लिए उसके संसाधन के तौर पर यूज़ होते हैं। ठीक है, तो ये आपकी आती है मैनेजमेंट पॉलिसी ऑफ क्या है। मैनेजमेंट पॉलिसी में देखो जितने भी क्या है library में क्या मैनेजमेंट या इस तरह की फाइनेंस से जुड़ी हुई, उसमें एक टर्म याद कर लेना, ग्रोथ। ठीक है, ग्रोथ और पैसा, यहाँ पर यह याद कर लेना। library में अगर लेके चलो तो library का क्या है, library को क्या करना है, ग्रोथ, यानी कि जी आपको ये क्या है, G for goal, G for growth, library में इस चीज़ का ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये था आज का टॉपिक, छोटा टॉपिक था, ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं। आपको मैं क्या कह रहा हूँ, आप क्या करो, टर्मिनोलॉजी पकड़ो। टर्मिनोलॉजी पकड़ने के बाद सिर्फ और सिर्फ अपने आसपास देख लो कि ये हमारे जीवन में कहाँ यूज़ हो सकता है, हमारे घर में कहाँ यूज़ हो सकता है। सारे क्वेश्चन को आप क्या थ्योरी को तो आप चुटकियों में निपटा दोगे। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। Thank you.